ये तथ्य सबको पता होने चाहिए। जहाँ घोड़े पी रहे हैं वहीं पिएं, क्योंकि वे कभी भी दूषित पानी नहीं पिएंगे। अपना बिस्तर वहीं लगाएं जहाँ बिल्ली सोती है, उसे शांति पसंद है। जिस भी फल को कीड़ा ने छुआ है लेकिन उसमें घुसा नहीं है, वो फल खाएं। वह हमेशा पके फल की तलाश में रहता है। और जहाँ छछूंदर खोदे वहाँ अपना पेड़ लगाओ, क्योंकि वह उपजाऊ भूमि है। अपना घर बनाओ जहाँ सांप अपने आप को गर्म करने के लिए बैठता है, क्योंकि वह स्थिर भूमि है जो गिरती नहीं है। उस जगह पर पानी को खोजने के लिए खुदाई करें जहाँ पक्षी गर्मी से छिपते हैं। पक्षी जहाँ भी खड़े हैं पानी छिप जाता है। सो जाओ और एक ही समय में पक्षियों के साथ जागो, यही सफलता की खोज है। जब भी आपको समय मिले तैरें और आपको ऐसे लगेगा जैसे आप पानी में मछली की तरह ज़मीन पर तैर रहे हैं। जोड़ों के दर्द को दूर करने का घरेलू इलाज। गिलोय के जूस के चार चम्मच आधा चम्मच पानी में मिक्स करके सुबह खाली पेट इसको पी लीजिए। अगर आपके घर के पास कोई गिलोय की बेल है तो आपने चार से पाँच इंच का टुकड़ा लेकर उसके किसी चीज़ से कूट लेना है। रात को सोते समय एक गिलास पानी में डुबोकर रख देना है। सुबह अपने हाथ से उस टुकड़े को रगड़ें और पानी को छान कर पी लीजिए। आपने इस जूस का सेवन पंद्रह दिन तक रोजाना करना है। गिलोय के जूस को पीने से वात, कफ, पित्त आदि समस्याएं दूर हो जाती हैं। जिन लोगों के शरीर में डायबिटीज़ की समस्या है, खून की कमी है, इम्यूनिटी पावर बहुत ज़्यादा कमज़ोर है, उन लोगों को भी गिलोय के जूस का सेवन ज़रूर करना चाहिए। आशा करती हूँ कि आपको ये पोस्ट अच्छी लगी होगी। इसे लाइक और शेयर करें और ऐसी ही वीडियोस देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।